नमस्कार, आपके अपने चैनल Gayatri jyotish kendra में मैं एस्ट्रोलॉजर पंडित अनिल कोठारी आप सभी लोगों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। एक नई जानकारी के साथ प्रस्तुत हूं आप लोगों के बीच में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि स्त्री और पुरुष के kis haath में खुजली लगने से धन आता है और kis haath में खुजली लगने से धन जाता है। राशि का भी यहाँ पर को थोड़ा सा मैं वर्णन करूंगा, तो वीडियो को आप लोग अंत तक जरूर देखिएगा, तभी आप लोग इस चीज़ को पूर्णतया स्पष्ट रूप से समझ पाएंगे। और जो लोग चैनल पे नए आए होंगे तो उनसे मेरा विनम्र निवेदन है कि वो वीडियो को वो भी अंत तक देखिए और उसके बाद डिसाइड करिए कि क्या मेरी जानकारी अच्छी है। यदि उनको यह जानकारी पसंद आती है तो वह चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और ऐसी ही जानकारी के वीडियो लगातार प्राप्त करने के लिए बेल आइकन घंटी नुमा जो बटन होता है उसको वह प्रेस कर सकते हैं, जिससे कि समय समय पे ऐसी ही जानकारी के वीडियो उन लोगों तक पहुंच सके। तो शुरू करते हैं आज की महत्वपूर्ण जानकारी। अंग सपूर्ण शास्त्र सामुद्रिक शास्त्र में बताया गया है कि पुरुषों के बाएं हाथ में यदि खुजली लगती है तो धन आता है और दाहिने हाथ में खुजली लगती है तो धन जाता है। स्त्रियों के दाहिने हाथ में खुजली लगे तो धन आता है और बाएं हाथ में खुजली लगे तो धन जाता है। और यदि उल्टे हाथ पे यदि पुरुषों की खुजली लगे तो समझ लीजिए कि कोई बहुत बड़े धन की प्राप्ति उनको होने वाली है। इसके अलावा यदि उनका कोई बहुत पहले से कोई धन फंसा है जिसके आने की कोई उम्मीद नहीं है तो वह धन भी उनको प्राप्त हो जाता है। महिलाओं के उल्टा हो गया, महिलाओं के उल्टे हाथ में लगे तो यही फल है कि बहुत बड़ी मात्रा में धन की प्राप्ति हो सकती है और कोई फंसा इत्यादि रुका हुआ धन है तो वह धन भी उनको प्राप्त हो जाता है। इसके अलावा एक जगह पे ऐसा भी वर्णन आया है कि वृषभ राशि, मिथुन राशि, कन्या राशि, तुला राशि, मकर राशि और कुंभ राशि के जातकों के यदि पुरुषों के बाएं हाथ में यदि खुजली लग जाए तो हंड्रेड परसेंट धन शीघ्र ही आने की पूरी संभावना होती है। और स्त्रियों के इन्हीं राशि वालों के दाहिने हाथ में यदि खुजली लग जाए तो हंड्रेड परसेंट धन आने की पूरी संभावना रहती है। बाकी तो आप लोग प्रैक्टिकल के तौर पे खुद ही इस चीज़ का अनुभव कर सकते हैं और किया भी होगा बहुत से लोगों ने। और जो अन्य राशियों का था वहाँ पर कोई वर्णन नहीं था, किंतु ऐसा होता है क्योंकि उसमें स्पष्ट तौर पे फर्स्ट में ही लिखा है कि पुरुषों के बाएं हाथ में और महिलाओं के दाहिने हाथ में खुजली लगे तो धन आता ही आता है। तो मित्रों यही थी आज की संक्षिप्त और छोटी सी जानकारी। तो जानकारी कैसी लगी मुझे कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइएगा और यदि जानकारी आपको अच्छी लगती है तो वीडियो को आप लाइक कर सकते हैं और लोगों तक पहुंचाकर इसको आप शेयर कर सकते हैं। तो मिलूंगा ऐसी किसी जानकारी के साथ अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। जय श्री राम, जय श्री कृष्णा, ओम नमः शिवाय।